हेलो दोस्तों, नमस्कार। एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने परिवार Maths Vatika में। हम लोग देख रहे हैं मैथ का प्रैक्टिस सेशन और आज देखेंगे सेट नंबर चार। इसके पीछे इस सीरीज की जो भी क्लासेज हुई है उसकी प्लेलिस्ट का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। क्लास के जस्ट बाद इसका पीडीएफ अपलोड कर दिया जाता है Maths Vatika टेलीग्राम चैनल के ऊपर, वहाँ से जाकर के पीडीएफ जरूर डाउनलोड करिएगा क्योंकि सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो है आपको कराए जा रहे हैं। सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए यह जो क्लास आपका चल रहा है वो बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, है ना। तो एक भी क्लास इसका मिस मत करिएगा, पीडीएफ डाउनलोड करते रहिएगा और पीडीएफ के माध्यम से जो है आप प्रैक्टिस करते रहिएगा। साथ ही साथ हम आपको बता दें कि आप प्ले स्टोर से Maths Vatika 2.0 इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करके हमारे साथ जो हमारा पेड बैच चल रहा है उसको भी ज्वाइन कर सकते हैं। साथ ही साथ एक और इन्फॉर्मेशन हम आपको दे दें कि ALP टेक्नीशियन का जो मास्टर बैच है, साथ ही साथ जो रेलवे एग्जाम का जो मास्टर बैच आपका चल रहा था एप्लीकेशन के ऊपर जो कि पेड है, उसका क्लासेज भी आपका कल से शुरू हो रहा है। उसमें बहुत सारे क्लासेज ऑलरेडी हो चुके हैं, तो उसमें 30 क्लास और हम देंगे मैराथन के रूप में। तो 30 मैराथन क्लास आपका ALP वाले बैच में यानी कि मास्टर बैच में चलने वाला है। तो जो भी लोग मास्टर बैच के साथ जुड़े हुए हैं कल से 8 बजे से यानी सुबह 8 बजे से उस बैच को जरूर ज्वाइन करिएगा, है ना। सभी चीज़ों को हम लोग फिर से अच्छे से रिवाइज करने वाले हैं। आइए यहाँ पे देखिएगा आज का पहला क्वेश्चन क्या है। बोला यह गया है कि तीन मित्र एबीसी पचपन सौ पच्चीस रुपए की राशि को आपस में इस प्रकार से वितरित करते हैं कि एबीसी को प्राप्त होने वाले राशियों में से क्रमशः पचास, सौ और पचहत्तर रुपए निकाल लिए जाए। पचपन सौ पच्चीस रुपए में से पहले कुछ राशि निकाल लेता है तो उन्हें प्राप्त होने वाले राशियों के हिस्सों का अनुपात है ग्यारह, अट्ठारह और चौबीस। एबीसी का जो हिस्सा प्राप्त होता है उसका अनुपात क्या है? वह अनुपात है आपका ग्यारह अनुपात अट्ठारह अनुपात चौबीस। ठीक है, कहने का मतलब यह है कि अगर ए को मिलता है ग्यारह रुपये, उस केस में बी को कितना मिलेगा? बी को मिलेगा अट्ठारह रुपये और सी को मिलेगा चौबीस रुपये। ठीक है, यह वैल्यू आपका रेशियो में दे रखा है, ध्यान रखिए। आगे चलिए। अच्छा, ग्यारह अट्ठारह चौबीस रुपये, ग्यारह अट्ठारह और चौबीस के अनुपात में कितना बांटा जाता है? तो पचपन सौ पच्चीस रुपये में से पहले माइनस कर लिया जाता है। कितना माइनस कर लिया गया इसमें से? इसमें से माइनस किया गया है, हटाया गया है पचास प्लस सौ एक सौ पचास और पचहत्तर दो सौ पच्चीस, यानी इसमें से पहले दो सौ पच्चीस रुपये जो है वह माइनस किया गया है। तो जब आप पचपन सौ पच्चीस में से दो सौ पच्चीस रुपये माइनस करिएगा तो क्या बचेगा? तिरपन सौ रुपये बचेगा। यानी तिरपन सौ रुपये को जो है वह एबीसी के बीच में इस रेशियो में बांटा गया है। यह बात सभी लोग अच्छे से समझ पा रहे होंगे। ऐसा क्वेश्चन में नहीं बोला है कि पचपन सौ पच्चीस रुपए को एबीसी के बीच इस अनुपात में बांटा गया है। क्या बोल रखा है क्वेश्चन में? बोला है कि पचपन सौ पच्चीस रुपए की राशि को आपस में इस प्रकार से विभाजित किया गया है कि एबीसी को प्राप्त होने वाली राशियों में से क्रमशः पचास, सौ और पचहत्तर रुपए निकाल दिया गया है।
यानी एक को ए के लिए पचास रुपये, बी के लिए सौ रुपये और सी के लिए पचहत्तर रुपये इसमें से पहले निकाल दिया गया। तो कुल कितना निकाला गया? पचपन सौ पच्चीस में से देखिए पचास प्लस सौ प्लस पचहत्तर यानी दो सौ पच्चीस। तो जब इसमें से इस राशि में से दो सौ पच्चीस निकाला जाएगा तो बचेगा कितना? तिरपन सौ। अब जो बच गया है उसको इस अनुपात में बांटा गया। तो हमें क्या बताना है कि आरंभ में सी का हिस्सा, तो हम इसमें से देख लेते हैं कि इसमें सी को कितना हिस्सा मिलेगा। तो आप एक चीज बताइए, यहाँ पे जो है तिरपन सौ रुपये बांटा गया है ना, कितना बांटा गया है? तिरपन सौ रुपये बांटा गया इस अनुपात में। अनुपात में देखिए तो तीनों का कुल मिलाकर के हिस्सा कितना बन रहा है। अब बोलोगे सर एक ग्यारह अठारह उनतीस और चौबीस तिरपन, तो अनुपात में तीनों के बीच में तिरपन बांटा गया, जबकि वास्तव में बांटा गया तिरपन सौ। तो तिरपन सौ अनुपात तिरपन का मान है, तिरपन से भाग करेंगे अनुपात एक का मान निकलेगा। हमें क्या बताना है इस क्वेश्चन में कि सी का हिस्सा बताइए। तो सी का हिस्सा यानी कि अनुपात चौबीस का मान, तो हम क्या करेंगे, चौबीस से गुना कर लेंगे, या जिसका मान है उससे भाग करेंगे, जिसका मान निकालना होगा उससे गुना करेंगे। बहुत बेस्ट मेथड है, परसेंटेज में, रेशियो में, हर जगह इस मेथड का हम लोग यूज यहाँ पे करते हैं। मान लीजिए बी का हिस्सा निकालना होता तो हम क्या करते, अनुपात अट्ठारह से गुना कर, अनुपात अठारह का मान निकालते। कैसे निकालते, यहाँ अठारह से गुना करके। अगर ए का हिस्सा निकालना होता तो हम क्या करते, ग्यारह से यहाँ पे गुना करते। तो तिरपन से जब आप इसको काटिएगा सौ बार में तो यह वैल्यू कट जाएगा ना, तो चौबीस गुने सौ, चौबीस सौ रुपया इसका हिस्सा हो गया। या जो चौबीस सौ रुपया इसका हिस्सा है वह कितना में है, यह जो हिस्सा है यह आपका तिरपन सौ में है। तो तिरपन सौ रुपया में, तिरपन सौ रुपया में सी का हिस्सा चौबीस सौ। पूछ क्या रहा है कि आरंभ में सी को कितना मिला, तो आरंभ में सी को कितना मिला, तो देखिए तिरपन सौ रुपये में इसको चौबीस सौ रुपया मिल रहा है, और प्लस पहले से सी के लिए कितना रखा गया था, पचास ए के लिए, सौ बी के लिए, पचहत्तर सी के लिए, यानी पचहत्तर सौ पचहत्तर रुपये। तो इसका जो आरंभ वाला हिस्सा है वह क्या हो जाएगा, चौबीस सौ पचहत्तर रुपये। इसके अलावा अगर किसी का भी पूछा होता उसको भी हम लोग बड़े आसानी से निकाल सकते थे। जैसे मान लीजिए कि पूछता कि ए का हिस्सा बताइए, तो देखिए तिरपन तिरपन सौ बट्टा तिरपन करते अनुपात एक का मान निकलता, निकलता। उसके बाद देख लीजिए हम क्या करते, एक का हिस्सा यानी अनुपात ग्यारह का मान निकालते ग्यारह सौ, तो ग्यारह सौ रुपया तिरपन सौ में इसका हिस्सा हो गया, और ए के लिए अलग से निकाला गया था पचास, तो ग्यारह सौ पचास रुपये ए का हिस्सा हो गया आरंभिक। बी का अगर पूछता कि बी को कुल कितना मिल रहा है, तो यहाँ से अठारह सौ मिलेगा, और साथ ही साथ बी के लिए सौ रुपया निकाला गया था, यानी कि बी का टोटल जो हिस्सा होगा वह आपका उन्नीस सौ रुपया हो जाएगा। तो कभी-कभी क्वेश्चन इस तरीके से घुमा के भी देता है, इसके लिए भी आपको क्या रखना है, हमेशा तैयार रहना है कि कितना भी घुमा के क्वेश्चन पूछे हम उसको बना सके। सारे प्रीवियस क्वेश्चंस आपको कराए जा रहे हैं टीसीएस पैटर्न पे, जो नया क्वेश्चन है वह कराया जा रहा है, है ना।
और अच्छे अच्छे क्वेश्चन का यहाँ पे कलेक्शन किया जा रहा है, जिससे लॉजिक समझ में आए, साथ ही साथ पूरा कॉन्सेप्ट जो है वो आपको अच्छे से समझ में आ सके और एग्जाम में जो है वो आप बेहतर स्कोर कर सके। देखिएगा क्वेश्चन नंबर दो क्या है। यहाँ बोला है दो स्टेशनों के बीच प्रथम और द्वितीय श्रेणी के किराए में चार अनुपात एक का अनुपात। दो स्टेशन के बीच प्रथम और द्वितीय श्रेणी के किरायों में चार अनुपात एक का अनुपात। इसका मतलब यह है कि अगर फर्स्ट क्लास का यह जो है फर्स्ट क्लास का किराया है और यह जो है आपका क्या है सेकेंड क्लास का किराया है, प्रथम और द्वितीय श्रेणी फर्स्ट क्लास का किराया इतना, सेकेंड क्लास का किराया इतना, यह क्या है दोनों के किराए का रेशियो है कि पहला श्रेणी और दूसरा श्रेणी श्रेणी के किरायों में यही अनुपात है। आगे देखिए अब क्या बोला है, बोला है कि प्रथम और द्वितीय श्रेणी में यात्रा करने वाले यात्रियों की संख्या में एक अनुपात चालीस का अनुपात। अच्छा, यात्रा करने वाले यात्री के संख्या में क्या अनुपात है, एक अनुपात चालीस का अनुपात है, ऐसा इस क्वेश्चन में बोल रखा है। ठीक है, यह किसका अनुपात है, जो इस श्रेणी से यात्रा करता है उन यात्रियों की संख्या का यह वाला आपका अनुपात दे दिया। अब ध्यान से इस बात को पहले समझिए फिर से। पहला श्रेणी जो है मतलब प्रथम श्रेणी जो है और द्वितीय श्रेणी यानी कि फर्स्ट क्लास और सेकेंड क्लास के किराया में क्या रेशियो है, चार अनुपात एक का। देखिए फर्स्ट क्लास का किराया जो है ज़्यादा है और सेकेंड क्लास का किराया क्या है, कम है। यात्री क्या है, यात्री जो है आपका प्रथम श्रेणी से एक यात्रा कर रहा है जबकि द्वितीय श्रेणी से यात्रा करने वाले यात्री का संख्या चालीस है। अब हम यहाँ से कुल किराया निकालते हैं, कुल किराया तो निकाल सकते हैं। तो पहले श्रेणी का किराया है चार और यात्रा करता है मात्र एक यात्री, तो कुल कितना किराया आता होगा इसे, चार गुना एक यानी कि मात्र चार। दूसरे श्रेणी से देख लीजिए, दूसरे श्रेणी का किराया है एक रुपये और यात्रा करता है चालीस व्यक्ति, तो एक गुना चालीस कितना आपका यहाँ से कुल किराया प्राप्त होगा, चालीस। तो किराया है एक रुपया और यात्रा करता है चालीस व्यक्ति, तो एक एक रुपया करके चालीस व्यक्ति को अगर लगेगा तो कुल कितना लग जाएगा, चालीस रुपये ही। आगे सवाल में बोला है कि यदि कुल किराए के रूप में ग्यारह सौ एकत्र हुए, कुल किराए के रूप में कितना एकत्र हो रहा है, ग्यारह सौ। अनुपात में देखिए तो कुल किराया, कुल किराया मतलब फर्स्ट और सेकंड मिला करके कुल किराया कितना मिल रहा है, चालीस और चार चौवालीस। यह जो ग्यारह सौ है अनुपात चौवालीस का मान है, चौवालीस से भाग करिएगा अनुपात एक का मान निकल जाएगा। हमें क्या बताना है, प्रथम श्रेणी से एकत्र की गई राशि। तो पहले श्रेणी से कितना राशि एकत्र किया गया है, कुल कितना किराया इकट्ठा किया गया है, अनुपात चार, मतलब हमें अनुपात चार का मान यहाँ पे निकालना है। जिसका मान दिया है उससे भाग, जिसका मान पूछा है उससे गुना। चार से अगर इसको काटिएगा ग्यारह बार में कट जाएगा, ग्यारह से इसको काटिएगा सौ बार में कट जाएगा, यानी आंसर आपके क्वेश्चन का कितना हो जाएगा, सौ हो जाएगा। विकल्प डी जो है वह आपका करेक्ट आंसर यहाँ पे बन जाएगा। ठीक है।
चलिए अब चलेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन में। अगला सवाल देखिए क्या है। यहाँ पे बोला है कि तीन पुरुषों ने चौदह महीने, आठ महीने और सात महीने की साझेदारी में एक व्यवसाय शुरू किया। पार्टनरशिप का यह आपका सवाल है। अब क्या बोला है कि यदि उनके लाभ का अनुपात पाँच, सात और आठ, देखिए यह लाभ किसका है, तीन व्यक्ति में से पहला का यह लाभ है, दूसरा का यह लाभ है और यह तीसरा का लाभ है। बोला यदि उनके लाभ का यह अनुपात, यह इसके लाभ का अनुपात है और समय कितना कितना लगाया है देख लीजिए। ए का पूंजी व्यापार में चौदह महीना, बी का पूंजी, मतलब अगर ए बी सी तीन व्यक्ति हम मान लेते हैं तो बी का पूंजी आठ महीना और तीसरा व्यक्ति जो है उसका पूंजी व्यापार में कितना लगा है, सात महीना। एक बात सिर्फ आपको याद रखना है पार्टनरशिप के क्वेश्चन को सोल्व करने के लिए, क्या याद रखना है कि पूंजी गुने समय बराबर लाभ होता है। जब भी लाभ निकालना होगा तो लाभ कैसे निकलेगा, लाभ निकलता है आपका पूंजी गुने समय, ठीक है। लाभ कैसे निकलेगा, पूंजी गुने समय से। पूंजी में जब आप समय से गुना करिएगा तो इससे लाभ निकल जाएगा। जैसे अगर हम आपसे कहें कि ए का पूंजी है आठ सौ रुपया और ए का पूंजी व्यापार में पाँच महीना तक लगा, तो ए का लाभ क्या होगा, आठ सौ गुने पाँच। ठीक उसी प्रकार से बी का पूंजी है सात सौ रुपया और बी का पूंजी व्यापार में नौ महीना तक लगा, पूंजी गुने समय क्या होगा, लाभ। और यह जो निकलता है वह किस फॉर्म में निकलता है, रेशियो में, ठीक है। तो लाभ बराबर हमेशा क्या करना है, पूंजी गुने समय कर देना है। अब एक बात बताइए कि अगर लाभ बराबर पूंजी गुने समय होता है तो हम लाभ में देखिए पूंजी और समय इधर गुना में है, पूंजी को अगर इधर लाएंगे तो क्या हो जाएगा, भाग में आ जाएगा। तो लाभ में अगर पूंजी से भाग करते हैं तो समय निकल जाएगा, निकलेगा। पूंजी इधर गुना में इधर लाएंगे तो भाग में ना, तो लाभ बट्टा पूंजी क्या हो गया, समय। मतलब हुआ कि लाभ में पूंजी से भाग करिएगा समय निकल जाएगा, और अगर लाभ में समय से भाग करिएगा तो क्या निकलेगा, पूंजी। पूंजी और समय का गुना करिएगा तो लाभ निकलेगा, लेकिन लाभ में पूंजी और समय को गुना करिएगा तब लाभ निकलता है। तो लाभ में पूंजी से भाग करिएगा तो समय निकल जाएगा और लाभ में समय से भाग करिएगा तो पूंजी निकल जाएगा। अब यहाँ देखिए, यहाँ पे क्या है, उनके लाभ में पाँच सात आठ का अनुपात। तो आप बताइए कि पहला व्यक्ति का लाभ क्या है, पहला व्यक्ति का लाभ पाँच है, लाभ दे रखा है। लाभ में हम इसके समय से पहला का पूंजी कितना दिन लगा, चौदह महीना। तो लाभ में पहले के लाभ में पहले के समय से भाग करेंगे क्या निकलेगा, पहला का पूंजी निकल जाएगा। पूंजी यानी कि पहला का निवेश, तो यह पहले व्यक्ति का निवेश निकल गया। दूसरा व्यक्ति को लाभ मिला है सात, तो दूसरा व्यक्ति का लाभ सात है और इसका जो समय है पूंजी का वह आठ महीना है। तो लाभ में अगर हम समय से भाग करेंगे तो इसका पूंजी निकल जाएगा। तीसरा का लाभ क्या है, तीसरा का लाभ है आठ, और तीसरे के लाभ में तीसरा अपना पूंजी कितना दिन व्यापार में लगाया, सात महीना। तो अगर हम लाभ में समय से भाग कर देंगे पूंजी निकल जाएगा। पूंजी करने का मतलब कि निवेश, यानी कि इसके इन्वेस्टमेंट का जो है यह आपका रेशियो हो जाएगा। क्या किसका रेशियो होगा, इसके निवेश का यानी कि इन्वेस्टमेंट का, ठीक है।
लाभ बट्टा क्या किए हैं, समय, लाभ बट्टा समय, लाभ बट्टा समय किए हैं, तीनों के निवेश का यानी कि तीनों के पूंजी का अनुपात यहाँ पे निकल गया। अब रेशियो जब भी भिन्न के रूप में रहता है ना, इस रूप में रहता है, तो वह बैलेंस नहीं माना जाता है, यह रेशियो का रूल है। हम क्या करेंगे, अब हम इसको बैलेंस करेंगे। जब भी रेशियो भिन्न के रूप में मिले वह बैलेंस नहीं समझा जाता है, तो अब हमें इसको बैलेंस करना पड़ेगा। और बैलेंस करने का तरीका क्या है, बैलेंस करने का तरीका है कि सबके नीचे वाला का आप निकाल लीजिए एलसीएम। एलसीएम यानी कि लघुत्तम समापवर्तक। तो एलसीएम क्या होगा, बोलोगे सर चौदह आठ सात का एलसीएम आपका छप्पन हो जाएगा। आप बोलोगे इतना जल्दी आप कैसे निकाल लिए? तो देखिए जब भी एलसीएम निकालना होगा ना, जैसे हमें निकालना है चौदह आठ और सात का एलसीएम, तो हम क्या करेंगे कि इसमें से सबसे बड़ा वाला नंबर को पकड़ेंगे और इसका पहारा हम तब तक पढ़ेंगे जब तक छोटका दोनों ना काटे, यानी बाकी का सब ना काटे। तो चौदह का पहारा पढ़िए, चौदह कोई दोनों नहीं काटेगा, यह तो काटेगा यह नहीं काटेगा, दोनों काटना चाहिए। तो चौदह दूना अट्ठाईस, अट्ठाईस को ई काटेगा ई नहीं काटेगा, चौदह तिया बयालीस, ई काटेगा ई नहीं काटेगा, चौदह चौके छप्पन, छप्पन को ई भी काटेगा ई भी काटेगा, एलसीएम आपका छप्पन हो गया। क्या करना है, सबसे बड़ी वैल्यू को पकड़ना है और उसका टेबल, उसका पहारा तब तक आपको पढ़ते रहना है जब तक बाकी का सब नंबर नहीं काटे, क्योंकि एलसीएम वह छोटी से छोटी संख्या होती है जो दी गई सभी संख्या से कटे। अब अब क्या करना है, अब आपको एक छोटा सा काम करना है। इससे जो है, इससे एलसीएम में भाग करिए और भागफल से ऊपर वाले में गुना। तो देखिए चौदह चौके छप्पन, चार से पाँच में गुना करेंगे क्या हो जाएगा, बीस हो। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। आठ सते छप्पन, सात से सात में गुना करेंगे कितना हो जाएगा, उनचास होगा। और उसी प्रकार से सात अठे छप्पन, आठ से आठ में गुना करिएगा क्या होगा, चौंसठ। यानी प्रत्येक के नीचे वाला से एलसीएम में भाग और जो भागफल आएगा उससे ऊपर वाले में। इससे क्या हो गया, आपका रेशियो बैलेंस हो गया। आप बोलोगे सर यह तो मान चेंज हो गया, बिल्कुल मान चेंज नहीं हुआ है। जब भी कोई वैल्यू अनुपात में होता है, जैसे मान लीजिए कि हम इस प्रकार से लिखें m अनुपात n, इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब है m बट्टा n। तो अगर कोई नंबर m बट्टा n के फॉर्म में है तो हम ऊपर भी इसमें तीन से गुना कर लिए और नीचे भी तीन से गुना कर लिए, तो क्या इसके मान में कोई अंतर आएगा? कोई अंतर नहीं आएगा। क्यों नहीं आएगा? आप बोलोगे कि सर यह थ्री एम बट्टा यह थ्री एन तो हो गया, मान में तो अंतर आया, कोई अंतर नहीं है, फिर से तीन से तीन कर जाएगा, क्या बचेगा, एम बट्टा एन। यानी कि अगर हम हमें जरूरत है तो इसके सभी पदों में हम किसी भी अंक से गुना कर सकते हैं। ठीक है, थ्री एम अनुपात थ्री एन हो जाएगा। दिखने में वैल्यू जरूर डिफरेंट दिख रहा है जब जबकि इसके मान में कोई अंतर नहीं है। तो ठीक उसी प्रकार से सबके नीचे वाले को हटाने के लिए सब में कितना से गुना करना है, चौदह आठ सात, इन सबसे कटने वाले नंबर से, और ऐसा नंबर कौन है, छप्पन। तो जब आप छप्पन से इसमें भी गुना करिएगा, इसमें भी छप्पन से गुना करिएगा और इसमें भी छप्पन से गुना करिएगा, तो प्रत्येक पद में गुना कर दिए तो मान में कोई अंतर नहीं।
तो गुना करिए, देखिए चौदह चौके छप्पन कट जाएगा ना, पाँच चौके बीस, आठ सत्ते छप्पन, सात सत्ते उनचास, सात अठे छप्पन, आठ अठे चौंसठ आ जाएगा। ठीक है, तो इस वजह से बैलेंस करने के लिए रेशियो वाले को, मतलब भिन्न वाले फॉर्म में जब रेशियो रहता है तो क्या करते हैं, नीचे वाला का एलसीएम और प्रत्येक के नीचे वाले से एलसीएम में भाग, जैसा आप भिन्न का जोड़ करने में करते हैं, प्रत्येक के नीचे वाले से एलसीएम में भाग और भागफल से ऊपर वाले में गुना। तो इस तरीके से आपका आंसर क्या बन रहा है, विकल्प सी बन रहा है ना, अट्ठाईस विकल्प बी, बीस उनचास चौंसठ विकल्प है ना। आगे चलिए अगले सवाल में आइए। यहाँ देखिए यह क्वेश्चन आपका जो है वह है मिक्सचर एंड एलिगेशन का। इसको भी ज़रा ध्यान से समझिएगा क्योंकि इस टॉपिक का जो है मोस्ट रिपीटेड यह आपका क्वेश्चन है। दो क्वेश्चन बिल्कुल ऐसा ही देखेंगे। बोला है पानी और स्क्वैश के दो मिश्रण है, पहले मिश्रण में पानी और स्क्वैश का अनुपात पाँच अनुपात एक। पहले मिश्रण में पानी, पानी का मतलब वाटर और स्क्वैश, वाटर और स्क्वैश का रेशियो क्या है, फाइव इज टू वन, पाँच अनुपात एक का। ठीक है, आगे देख लीजिए। और दूसरे में वाटर और स्क्वैश का, दूसरे बर्तन में वाटर और स्क्वैश में क्या रेशियो है, थ्री इज टू वन का। सबसे पहले एक बात आप समझिए कि जब भी नंबर जो है वह रेशियो के रूप में रहे, इस प्रकार से, जैसे यहाँ देखिए पाँच अनुपात एक है ना, तो हम पाँच बट्टा एक लिख सकते हैं। तो जब भी रेशियो के रूप में रहे तो हम ऊपर नीचे समान अंक से गुना कर सकते हैं, इससे इसके मान में कोई अंतर नहीं आता है। जैसे ऊपर भी एक्स से गुना, नीचे भी एक्स से गुना, एक्स से एक्स कट जाएगा, मान में कोई अंतर नहीं आता है। अभी जस्ट इस बात को समझे भी हैं। तो जब भी हमें ज़रूरत पड़े तो हम अपने ज़रूरत के अनुसार इसके सभी पदों में समान अंक से, अंक चाहे जो भी हो, समान अंक से आप क्या कर सकते हैं, गुना कर सकते हैं। क्लियर, पहली बात। दूसरा देखिए अब हमें क्या यहाँ पे करना है, दो बर्तन है, पहला बर्तन में वाटर और स्क्वैश का यह रेशियो है और दूसरे बर्तन में वाटर और स्क्वैश का यह रेशियो है, यानी मिश्रण जो है वह किसका है, वाटर और स्क्वैश का है। अगर छः लीटर का मिश्रण है तो उसमें पाँच लीटर वाटर है और एक लीटर स्क्वैश है। अगर मिश्रण हमारा चार लीटर का है तो उसमें तीन लीटर वाटर है और एक लीटर स्क्वैश है। अब क्या बोला है, इन्हें तीन अनुपात दो के अनुपात में मिलाना है। यह बहुत इंपॉर्टेंट बात है इस क्वेश्चन में। इसको मिलाना है किस रेशियो में, तीन अनुपात दो के अनुपात में। तीन अनुपात दो के अनुपात में मिलाने का मतलब है कि इसका अगर तीन भाग हम लेंगे तो इसका हमें सिर्फ एक भाग लेना है। तीन अनुपात एक कहने का मतलब है कि अगर हम यहाँ से तीन लीटर मात्रा निकालेंगे तो यहाँ से सिर्फ एक, यहाँ से दो लीटर मात्रा हमें निकालना है और तब जाकर के मिलाना है। थ्री इस टू टू के रेशियो में मिलाना है, यानी पहला से तीन और दूसरा से दो लेना है। अगर बोला जाए कि दूध और पानी को तीन अनुपात दो के अनुपात में मिलाना है, यानी दूध हम लेंगे तीन लीटर, पानी हम लेंगे कितना, दो लीटर। तो सेम काम करना है कि इस दोनों बर्तन के मिश्रण को तीन अनुपात दो के अनुपात में मिलाना है, यानी यहाँ से तीन भाग तो यहाँ से दो भाग लेना है।
अब जब भी ऐसा क्वेश्चन रहे कि दोनों बर्तन के मिश्रण को मिलाइए, तीनों बर्तन के मिश्रण को मिलाइए और नया अनुपात बताइए, तो ऐसे क्वेश्चन में आपको पहला काम जो करना होता है वह यही है कि दोनों जगह मिश्रण के मात्रा को आप बराबर कर दीजिए। क्या करना है? मिश्रण के मात्रा को बराबर करना है। तो यहाँ बताइए मिश्रण कितना है? पाँच और एक छः लीटर का है, और यहाँ मिश्रण तीन और एक चार लीटर का है। आप हमें एक बात बता दीजिए कि छः और चार कहाँ जाके बराबर होगा? आप बोलोगे सर यह भी कोई सोचने वाला बात है, बारह पे जाके बराबर होगा। तो दोनों जगह मिश्रण के मात्रा को बारह करिए। यहाँ देखिए तीन और एक चार है, चार में कितना से गुना करिएगा बारह हो जाएगा? तीन से। देखिए तीन और एक चार, चार तिया बारह, ये आपका छः है, छः में कितना से गुना करिएगा बारह हो जाएगा? दो से। और एक बात बताइए कि क्या इन दोनों नंबर से गुना करने पर इसके मान में कोई अंतर आया? सर अभी आपने बताया है कि अनुपात के प्रत्येक पदों में समान अंकों से गुना करने पर मान में कोई अंतर नहीं आया। अगर आप इसको गुना भी कर देते हैं, जैसे देखिए तीन तिया कितना हो जाएगा नौ, अनुपात का मतलब बट्टा, एक में तीन से गुना करेंगे तीन, फिर से इसको काटिए तीन तिया नौ, क्या हो गया आपका तीन अनुपात एक हो गया। तो दिखने में वैल्यू जरूर अलग दिख रहा है, लेकिन इसके मान में कोई चेंजेज नहीं आया। यही खूबसूरती है रेशियो का, जिसको आपको बस समझना होता है। अब एक बात और समझिए, क्या दोनों जगह मिश्रण का मात्रा बराबर हो गया? सर यहाँ पाँच और एक छः, छः दूना बारह, मिश्रण हो गया बारह, पानी स्क्वाश मिला करके। यहाँ तीन और एक चार, चार तिया बारह, यहाँ भी मिश्रण बारह का हो गया। अब तो बराबर हो गया ना। हमें क्या लेना है, पहला से तीन भाग, दूसरा से दो भाग। तो अब हम यहाँ पे करेंगे बराबर करने के बाद अब इसमें गुना कर लेंगे तीन से और इसमें गुना कर लेंगे दो से। बस इतना ही काम आपको करना। पहले बराबर कर दिए और बराबर करने के बाद इसका तीन भाग लेना है तो इसमें तीन से गुना, इसका दो भाग लेना है तो इसमें दो से गुना। अब यहाँ पे गुना करिए, अल्टीमेटली हमें कितना से गुना करना पड़ा इस रेशियो में, तीन दूना छः से। तो छः से पाँच में गुना करिएगा छः पंचे तीस, और छः से एक में गुना करिएगा छः हो जाएगा। यहाँ देखिए इस पूरे में कितना से गुना करना पड़ा है, छः से, तो छः से तीन में गुना करिएगा छः तिरिक अट्ठारह, और छः से एक में गुना करिएगा कितना हो जाएगा, यह आपका छः होगा। ठीक है, कुछ गलत तो नहीं हो रहा है ना। तीन अनुपात दो के अनुपात में मिलाना है, बारह तो पहले से था, ठीक है, बारह पहले से था, और हमें क्या करना पड़ा तीन अनुपात दो, ठीक है। अब आप क्या किए, तीन अनुपात दो कर लिए, अब इसको मिला लीजिए। अब आप मिलाइएगा तो हमें क्या बताना है, पानी यानी वाटर और स्क्वैश का रेशियो। तो पहले बर्तन में वाटर कितना है तीस और दूसरे में वाटर कितना है अट्ठारह, कुल वाटर कितना हो जाएगा तीस और अट्ठारह अड़तालीस लीटर। जब दोनों को मिलाएंगे तो स्क्वैश कितना होगा, पहला में छः लीटर है, दूसरा में छः लीटर, यानी कि बारह। यही आपका वाटर और स्क्वैश का फाइनल रेशियो हो जाएगा, यानी आंसर हो जाएगा। अब चूंकि अनुपात है, वैल्यू कट रहा है तो काटेंगे, दोनों बारह से कटेगा तो बारह चौके अड़तालीस और बारह बारह एकम बारह, बारह चार अनुपात एक, यही आपके क्वेश्चन का सही आंसर विकल्प सी हो जाएगा। उम्मीद करते हैं कि यह कॉन्सेप्ट आपको अच्छे से समझ में आया होगा और पहले ही बता चुके हैं कि बहुत इंपॉर्टेंट यह सवाल है। एक और क्वेश्चन बिल्कुल ऐसा ही करेंगे। यहाँ देखिए क्या बोला है, पानी और शरबत के दो अलग अलग मिश्रण जिनमें पानी और शरबत का अनुपात चार अनुपात एक और तीन अनुपात एक है। पानी और शरबत है फिर से वाटर, और यहाँ पे शरबत के लिए हम एस सी लिख देते हैं, ठीक है, एस फॉर शरबत। रेशियो क्या है, चार अनुपात एक का है, चार अनुपात एक का पहले बर्तन में, और दूसरे बर्तन में जो है पानी और शरबत में क्या रेशियो है, तीन अनुपात एक का है, ठीक है। चलिए पहला काम हम क्या करेंगे, अच्छा इसको मिलाना कैसे है सर, इसे मिलाना है एक अनुपात, उनको एक अनुपात दो के अनुपात में मिलाया गया, यानी यहाँ से मात्रा एक तो यहाँ से मात्रा दो हमें लेना है। तो हम क्या करेंगे ऐसे क्वेश्चन में, देखो यह पहला बर्तन है, है ना, यह पहला बर्तन में मिश्रण है और यह दूसरा बर्तन का मिश्रण है। पहले बर्तन में मिश्रण का मात्रा, मिश्रण दोनों मिला करके पाँच है, पहले बर्तन में मिश्रण कितना है चार और एक पाँच, और दूसरा में क्या है चार है। आप बताइए पाँच और चार का कॉमन मल्टीपल कहाँ जाके बराबर होगा, बीस पे, तो बीस बनाइए। देखिए पाँच है, पाँच में कितना से गुना करिएगा तो बीस होगा, चार से, और ये आपका क्या है चार है, चार में कितना से गुना करिएगा तो बीस होगा, पाँच से। क्लियर? तो दोनों जगह मिश्रण आपका बराबर हो गया, दोनों जगह मिश्रण क्या है बराबर हो गया। देख सकते हैं आप, चार एक पाँच चौके बीस, तीन और एक चार पंचे बीस। अब चूंकि एक अनुपात दो के अनुपात में मिलाना है तो पहला में हम गुना करेंगे एक से, जिससे भी गुना करेंगे पूरा में हो जाएगा ना, और दूसरा में गुना करेंगे कितना से, दो से, एक अनुपात दो, पहले बराबर कर लेना है। उसके बाद जिस अनुपात में मिलाना होगा है ना, उसी आ, उसी से आपको क्या करना है, गुना कर देना है। तो इस पूरे में कितना से गुना हो जाएगा, अब चार एकम चार से, तो चार से चार में गुना करेंगे सोलह हो जाएगा, और चार से एक में गुना करेंगे चार होगा। इस रेशियो में चलिए कितना से गुना करना पड़ेगा, दस से, तो दस से तीन में गुना करिएगा दस तिया तीस हो जाएगा, और दस से एक में गुना करिएगा तो दस होगा, ठीक है। चलिए तो एक अनुपात दो भी कर लिए। अब इसको मिलाइए और बताइए कि पानी और शरबत का फाइनल रेशियो क्या होगा। तो आप बताइए कि पहले बर्तन में पानी सोलह, दूसरे में पा, आ, पानी तीस, सोलह और तीस कितना हो जाएगा, छियालीस हो जाएगा। शरबत देख लीजिए, पहला में कितना है चार है, दूसरा में दस, चार और दस कितना हो जाएगा चौदह। अगर वैल्यू कट रहा है तो काटिए, दोनों दो से कट जाएगा, दो से काटिएगा कितना बार में, तेईस बार में, और यह आपका सात बार में, तो तेईस अनुपात सात, यही आपके क्वेश्चन का यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। विकल्प नंबर डी आपका यहाँ जो है वह बिल्कुल सही आंसर बन रहा है, ठीक है। चलिए अब चलेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन में। अगला सवाल देखिए क्या है, राज्य में ग्यारह क्रिकेट टीम का औसत सौ किलोग्राम है। जब कोच का भी वजन जोड़ा जाता है तो औसत वजन में एक किलोग्राम की वृद्धि हो जाती है, तो कोच का वजन किलो में क्या होगा। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अलग अलग भाषा का प्रयोग करके इस तरह का क्वेश्चन जो है वो खूब पूछा जाता है। कई बार क्या बोलेगा कि समूह का औसत वजन इतना किलोग्राम घट गया, फिर बोलेगा समूह का औसत वजन इतना किलोग्राम बढ़ गया। तो दो बातें यहाँ पे आपको समझना है। पहली चीज की औसत कैसे निकालते हैं, तो जब भी औसत निकालना होता है तो हम लोग फॉर्मूला यूज करते हैं सम ऑफ डाटा बटा नंबर ऑफ डाटा, ये यूज करते हैं ना। औसत कैसे निकालते हैं, सम ऑफ डाटा बटा नंबर ऑफ डाटा, है ना। सम ऑफ डाटा कहने का मतलब आंकड़ों का योग बट्टा आंकड़ों की संख्या, इससे निकलता है औसत। दस संख्या का औसत निकालना निकालना होगा ना, तो दसों को जोड़ के दस से भाग। बीस संख्या का औसत निकालना होगा, बीसों को जोड़ करके बीस से भाग। बेसिक फॉर्मूला तो यही है। उसके बाद फिर अलग अलग हम लोग ट्रिक भी यूज करते हैं, जो औसत टॉपिक के अंदर हम लोग देखे भी हैं। पहला चीज। दूसरा देख लीजिए, जब भी बोले कि औसत में वृद्धि हुआ या औसत में कमी हुआ, इसका मतलब है कि पूरे के मान में वृद्धि या पूरे के मान में कमी। जैसे भारतीय क्रिकेट टीम में कितना खिलाड़ी है, ग्यारह खिलाड़ी, ठीक है। अगर हम बोलेंगे कि औसत में, औसत आयु में तीन वर्ष की वृद्धि हुआ, तो औसत में तीन वर्ष की वृद्धि हुआ यानी सबके आयु में तीन तीन की वृद्धि। तो ग्यारह व्यक्ति है, अगर सबके आयु में तीन तीन का वृद्धि होगा तो कुल वृद्धि कितना हो जाएगा, कुल वृद्धि तैंतीस का हो जाएगा। हम बोलेंगे कि किसी क्लासरूम में बीस स्टूडेंट है और सभी के औसत वजन में, औसत वजन बोला जाए मतलब समझ जाइए सभी के वजन में, तो औसत वजन में पांच किलोग्राम की वृद्धि यानी सभी के वजन में कुल वृद्धि हो जाएगा कितना, बीस गुने पांच यानी कि सौ किलोग्राम का। तो जब भी औसत वृद्धि बोले तो समझ जाइए कि यहाँ पे जो है प्रत्येक के मान में वृद्धि यहाँ पे करने के लिए बोला जा रहा है। सवाल यहाँ देखिए, बोला राज्य में ग्यारह राज्य में ग्यारह क्रिकेट टीम का औसत वजन है सौ किलोग्राम। औसत वजन कितना है, सौ किलोग्राम। सबसे पहले आप औसत वजन यहाँ पे लिख लीजिए, ठीक है। आगे देखिए कितना व्यक्ति का हो गया, ग्यारह व्यक्ति का। बोला है जब कोच का वजन जोड़ लिया जाता है, देखो बेसिक फॉर्मूला भी है लेकिन हम लोग यहाँ ट्रिक का यूज करेंगे। जब कोच का वजन जोड़ लिया जाता है तो औसत वजन एक किलोग्राम बढ़ जाता है। अच्छा, औसत वजन बढ़ गया ना, यानी ये जो है औसत, इससे औसत ज्यादा हो जाता है। इसका मतलब जो व्यक्ति आया होगा उसका वजन जो होगा औसत से ज्यादा होगा, क्योंकि औसत से ज्यादा वाला व्यक्ति समूह में आएगा तभी तो औसत बढ़ेगा, और औसत से कम वाला व्यक्ति अगर समूह में आएगा तो औसत घटेगा, है ना। चलिए, ज्यादा भारी व्यक्ति आएगा तभी तो समूह का औसत वजन बढ़ेगा, और अगर कम भारी आएगा, पहले से जो औसत चल रहा है उससे कम आएगा तो औसत घट जाएगा। सिंपल सी बात है। अब यहाँ पे बोला है कि एक कोच का वजन जोड़ दिया जाता है तो औसत वजन बढ़ जाता है। तो जैसे ही औसत वजन बढ़ जाए बोले तो औसत जो भी है उसके बाद लिखिए आप प्लस। बढ़ता कितना है औसत वजन, एक किलोग्राम बढ़ता है। और आप बताइए कि औसत बढ़ा है एक किलोग्राम का कितने व्यक्ति का, तो पहले से ग्यारह था, एक कोच आया यानी बारह व्यक्ति का। तो ये जो एक एक किलोग्राम आप वृद्धि देख रहे हैं वह कुल कितने व्यक्ति के भार में वृद्धि हो रहा है, बारह व्यक्ति के भार में। तो कुल वृद्धि कितना का हो गया, बारह एकम बारह, यानी जो आने वाला व्यक्ति होगा सौ प्लस बारह यानी एक सौ बारह किलोग्राम का होगा। ठीक है, कितने किलोग्राम का होगा, एक सौ बारह किलोग्राम का होगा। तो जो कोच का जो आपका यहाँ पे औसत वजन, कोच का जो वजन हो जाएगा वह कितना हो जाएगा, एक सौ बारह किलो। ठीक है, हमेशा यही कॉन्सेप्ट आपको यूज करना है आने और जाने वाले क्वेश्चन में।
आगे बढ़िए, यहाँ देखिए बोला है एक बक्से में 107 नोटबुक है। कितना नोटबुक है भाई? 107 नोटबुक है, 107 कॉपी है इसमें, जिसका औसत भार 10.7 किलोग्राम। हम यहाँ पे क्या करेंगे, औसत भार लिख देंगे। औसत भार कितना है? 10.7 किलोग्राम। अब औसत या तो बढ़ेगा या घटेगा। अब क्या बोला है, बॉक्स में एक नोटबुक और रखने पर, एक नोटबुक और रखा गया, तब क्या हुआ कि औसत भार 10.8 हो गया। एक बात बताइए कि औसत भार पहले क्या था? 10.7, अब कितना हो गया? 10.8, यानी वृद्धि हो गया। तो हम क्या करेंगे, प्लस करेंगे, जो नोटबुक रखा गया है ना वो ज्यादा भारी होगा, इससे ज्यादा भारी होगा, औसत से ज्यादा भारी होगा, तो प्लस किए। और औसत भार में कितना का वृद्धि हो रहा है? 0.1 का। गौर से देखिए, 10.7 से 10.8 हो गया, कितना का वृद्धि हो रहा है औसत में? 0.1 का। और कितने नोटबुक में? देखिए 107 था, 108 हो गया है ना, पहले 107 नोटबुक था, एक बढ़ गया 108, यानी इतना का वृद्धि हुआ है 108 नोटबुक में। तो कुल वृद्धि कितना का होगा? 0.1 गुना 108। देखिए बड़ा बड़ा कैलकुलेशन से आप बच जाइएगा जब यह कॉन्सेप्ट आपको पता होगा तो, नहीं तो क्या करेगा कि एक बार 107 में इतना से गुना कर लेगा, फिर 108 में इतना से गुना करके फिर इसमें से इसको घटा करके सॉल्यूशन निकाला जा सकता है, लेकिन वहाँ कैलकुलेशन सोचिए कितना ज़्यादा हो जाएगा, और यहाँ आपका कोई कैलकुलेशन नहीं हो रहा है। समूह का पूरे बक्सा का औसत यही था। अब इसमें वृद्धि हुआ तो प्लस लिखिए, वृद्धि कितना का हुआ? 7 से 8 हो गया, 0.1 का, तो औसत में यही वृद्धि हो रहा है। और कितने नोटबुक, पहले से 107 था, एक और आ गया 108, यानी इतना इतना का वृद्धि 108 में हो रहा है, तो कुल वृद्धि इतना गुणे 108। अब हमारा जो आंसर होगा वह क्या होगा? 10.7 प्लस, जब इसमें इससे गुना करिएगा, एक से गुना करिएगा तो वैल्यू यही रह जाएगा, और एक अंक के बाद दशमलव भी तो आएगा, तो 10.8। अब इसको जोड़ लीजिए, 7 और 8 15, 5 हासिल 1, 10 10 20 और 1 21, 21.5 किलोग्राम, यही आपके सवाल का क्या होगा, सही आंसर होगा। ठीक है, 21.5 किलोग्राम। बढ़ते हैं अगले सवाल में। अगला देखिए क्या है, पाइप ए बी और सी एक खाली टंकी को खाली टंकी से जुड़ा हुआ है। पहला दो पाइप 4 और 10 घंटे में टंकी को भर सकता है और तीसरा 6 घंटे में इसको खाली कर सकता है। पहला पूरे टंकी को भर देगा कितने समय में? पहला भर सकता है, देख लीजिए यहाँ बोला है 4 घंटे में, ठीक है। दूसरा जो है भर सकता है 10 घंटे में, दूसरा इसको भर सकता है 10 घंटे में, और तीसरा भरी हुई टंकी को 6 घंटे में खाली कर सकता है, और तीसरा क्या कर सकता है, 6 घंटे में खाली कर सकता है। हम क्या करेंगे, इन सब का ले लेंगे एलसीएम, यही टंकी का क्षमता हो जाएगा। थोड़ा इस बात को आप समझिएगा, एक टंकी में 3 पाइप है, पहला दो भरने वाला, तीसरा खाली करने वाला। खाली करने वाले को हमेशा माइनस से डिनोट कर लीजिएगा, नहीं तो क्या होगा कि इससे भी आप टंकी को भरवाने लग जाइएगा। यह मिस्टेक आपसे नहीं होना चाहिए।
पहला जो है वह चार घंटे में पूरी टंकी को भर देगा, यानी टंकी खाली करिए, इसको चलाइए, चार घंटा में टंकी फुल। दूसरा जो है वह दस घंटा में टंकी को भर देगा, जबकि तीसरा जो है वह छः घंटे में पूरी टंकी को खाली कर सकता है। तो हम तीनों को यहाँ पे लिख दिए। अब क्या करना है, टंकी का आपको क्षमता निकालना है। कैसे निकलेगा इसका एलसीएम, तो चार, दस और छः का एलसीएम बताइए कितना हो जाएगा। चार, दस और छः का एलसीएम साठ होगा। कैसे निकालिएगा एलसीएम, बरका को पकड़िए, इसका पहारा तब तक पढ़िए जब तक ये दोनों नहीं काटे। दस दूना बीस काटेगा ही नहीं, दस तिया तीस ये काटेगा ही नहीं, दस चौके चालीस ये काटेगा ही नहीं, दस पंचे पचास, दोनों में से कोई नहीं, दस छक्के साठ, साठ को दोनों काट लेगा, ये भी ये भी, तो एलसीएम इतना हो गया। तो यहाँ पे टंकी का क्षमता निकाल लिए। अब साठ में चार से भाग करिए, इससे निकलेगा यह एक घंटा में कितना भरेगा। साठ में दस से भाग करिए, यह एक घंटा में कितना भरेगा। साठ में छः से भाग करिए, इससे निकलेगा यह एक घंटे में कितना खाली करेगा। यह छः घंटा में पूरा टंकी खाली करेगा और टंकी का क्षमता साठ लीटर है, तो साठ लीटर छः घंटे में खाली, इसका मतलब एक घंटा में दस लीटर खाली यह करेगा। अब यहाँ से एक चीज़ क्लियर हो गया कि अगर हम पहले पाइप को चलाते हैं तो यह पंद्रह लीटर भर सकता है, दूसरा को चलाते हैं छः लीटर भर सकता है, और तीसरा को अगर हम चला दे तो यह एक घंटे में दस लीटर खाली कर सकता है, क्योंकि यह खाली करने वाला पाइप है। सवाल में आते हैं, क्या बोला है, यदि सभी तीनों पाइप को टंकी का तीन बट्टा पांच भाग भरा होने पर एक साथ खोला जाए तब टंकी भरने में कितना समय। तो टंकी का तीन बट्टा पांच भाग भरा हुआ है, ध्यान रखिएगा कितना भरा हुआ है, तीन बट्टा पांच भाग। तो तीन बट्टा पांच भाग भरा हुआ यानी पांच में से तीन भाग भरा हुआ है। इसका मतलब है कि जो टंकी है उसका मात्र दो बट्टा पांच भाग ही हमें भरना है, क्योंकि पांच में से तीन भाग तो पहले से भरा हुआ है, ऐसा क्वेश्चन में बोल रखा है। तो पांच में से तीन भाग भरा हुआ है यानी पांच में अब बचा कितना, सिर्फ दो भाग। इस कैसे निकालते हैं, इसमें से इसको घटा करके ऊपर लिखिए, नीचे में ज्यों का त्यों। तो देखिए साठ दूना एक सौ बीस बट्टा पाँच कितना हो जाएगा, एक सौ बीस बट्टा पाँच का मान चौबीस, यानी चौबीस लीटर ही भरना है। टंकी का तीन बट्टा पाँच भरा हुआ है, मतलब उसका दो बट्टा पाँच ही हमें भरना है। तो साठ का दो बट्टा पाँच कितना हो जाएगा, साठ का दो बट्टा दो बट्टा पाँच, पाँच से काटेंगे बारह, बारह दूना चौबीस, चौबीस लीटर ही भरना है। और तीनों को खोला गया है, तो आप बताइए कि जब तीनों चलेगा तो एक घंटा में कितना भरेगा सर, यह भरेगा पंद्रह, यह भरेगा छः, इक्कीस, और ये दस खाली कर देगा। ये पंद्रह भरेगा, ये छः भरेगा इक्कीस, इक्कीस में से दस खाली ग्यारह, यानी एक घंटा में तीनों मिलकर ग्यारह लीटर भर सकता है। तो चौबीस लीटर भरने में चौबीस बट्टा ग्यारह घंटा का समय इसको लग जाएगा। यही आपके सवाल का सही जवाब क्या होगा, चौबीस बट्टा ग्यारह, विकल्प बी आपके क्वेश्चन का राइट आंसर बन जाएगा, है ना। चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल में। अगला सवाल देखिए क्या है, बोला है ट्रेन चार घंटे में कितने खंभे को कवर करेगी यदि ट्रेन 45, खंभा गिनना है ना, खंभा गिनने वाले क्वेश्चन में देखिएगा हमेशा जहां प्लस वन रहे ना, जहाँ पे क्या मिले, प्लस वन वाला डाटा रहे वो आपके क्वेश्चन का आंसर होने का ज़्यादा चांस रहता है। छत्तीस सौ एक इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। अब देखिए कैसे आंसर होगा, समझिएगा। जब बनाने का समय ना हो तो इस तरह से अपने क्वेश्चन का आंसर आप निकाल सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे कैसे ऐसा हो रहा है। सवाल क्या बोला है कि ट्रेन चार घंटे में कितने खंभे को कवर करेगी, यानी चार घंटे में कितना खंभा जो है वह पार करेगा अगर ट्रेन का चाल है 45 किलोमीटर प्रति घंटा। तो आप बताइए कि ट्रेन का चाल है 45 किलोमीटर प्रति घंटा, तो यह चार घंटा में कितना दूरी तय कर लेगा? सर ट्रेन का चाल है 45 किलोमीटर प्रति घंटा, तो यह चार घंटा में 45 गुना चार यानी कि 180 किलोमीटर का दूरी तय करेगा। कितना दूरी तय करेगा? 180 किलोमीटर। 45 किलोमीटर प्रति घंटा यानी एक घंटा में 45, तो चार घंटा में 180 किलोमीटर। 180 किलोमीटर दूरी तय करेगा। आप बताइए कितना मीटर, तो 180 को मीटर में ले जाना है तो कितना से गुना करना पड़ेगा? 1000 से, यानी कि इतना गुने 1000 मीटर की दूरी यह तय करेगा। कितना घंटा में? चार घंटा में। तो चार घंटा में ट्रेन इतना दूरी तय करता है। आगे बोला है कि यह देखते हुए कि रेलवे ट्रैक पर खंभे 50 मीटर की दूरी पर है, तो देखिए इतना दूरी तय करता है एक घंटे में, सॉरी चार घंटे में, तो चार घंटे में इतना दूरी तय करेगा, तो इतनी दूरी में कितना खंभा इसको मिलेगा? तो चूंकि 50 मीटर पर एक खंभा है इसलिए इतना खंभा पार करने के लिए इतना बट्टा 50, मतलब आ, इतनी दूरी तय करने में कितना खंभा मिलेगा, तो इतना बट्टा 50, चूंकि हर 50 मीटर पर एक खंभा है। जब हम 50 से काटेंगे इसको, 50 दूना कितना हो जाएगा, 50 मीटर पर खंभा है, मीटर से मीटर कैंसिल, 50 दूना 100 यहाँ 20 हो जाएगा, 18 दूना 36, तो 3600 खंभा वह पार करेगा। और 3600 खंभा यहाँ पे पार करेगा, इसमें हम लोग क्या करते हैं, प्लस वन लास्ट में कर देते हैं, क्योंकि स्टार्टिंग वाला एक खंभा इसमें जुड़ा हुआ नहीं रहता है, तो इस वजह से 3601 आपके क्वेश्चन का आंसर। जैसे हम आपसे कहे कि 50 मीटर, तो देखिए यहाँ से 50 मीटर पर कितना खंभा यह पार करेगा, हर 50 मीटर पर खंभा है, मतलब पचास एक खंभा यहाँ होगा अगर 50 मीटर का गैप है तो, और एक खंभा यहाँ होगा, तो अगर 50 मीटर की दूरी तय कराएंगे तो कितना खंभा तय करना होगा, तो हर 50 मीटर पर एक और शुरू वाला एक, दो हो जाएगा। फिर देख लीजिए 100 मीटर की दूरी पर कितना खंभा पार करेगा, तो देखिए जैसे 50 की एक, फिर 50 तो दो और एक शुरू वाला, तो 100 मीटर में कितना खंभा, तीन खंभा। देखिए 100 मीटर में कितना खंभा, 50 मीटर में एक, तो 100 मीटर में 100 बट्टा पचास दो और शुरू वाला एक तीन। 400 मीटर में कितना खंभा, अगर हर 50 मीटर पर एक खंभा तो 400 बट्टा पाँच आठ, शुरू वाला एक नौ सौ। उसी प्रकार से इतना मीटर पर कितना खंभा, तो इतना बट्टा पचास करेंगे, कितना आ जाएगा 3600, शुरू वाला एक छत्तीस सौ एक आपके क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। यहाँ लिखा भी है शुरुआत में एक पोल।
को पार करता है। नहीं भी लिखेगा फिर भी वही मतलब होगा। और यह भी क्वेश्चन आपका सेम है। मान लीजिए कि रेल मार्ग रेल मार्ग पर तार के खंभे 60 मीटर की दूरी पर है। इस बार खंभा कितना कितना दूरी पर? 60 60 मीटर की। ट्रेन का चाल है 60 किलोमीटर प्रति घंटा। यह ट्रेन चार घंटा में कितना खंभा पार करेगा? भाई 60 किलोमीटर प्रति घंटा के चाल से चार घंटा में 240 किलोमीटर की दूरी तय करेगा। इसको मीटर में चेंज करिए, हजार से गुना, यानी इतना मीटर का दूरी तय करेगा। तो कुल इतना मीटर का दूरी तय करेगा कितने घंटे में? चार घंटा में। कितना खंभा पार करेगा? चूंकि हर 60 मीटर पर एक खंभा है, इसलिए इतनी दूरी तय करने में इतना बट्टा 60 खंभा पार करेगा। यह 60 से भाग करिए कितना आता है? जब 60 से भाग करिएगा छः चौके चौबीस, कितना आ जाएगा? चार हजार। और चार हजार के अलावा हम क्या करेंगे? चार हजार के अलावा जो है हम प्लस वन भी करेंगे। प्लस वन क्यों? क्योंकि शुरुआत वाला भी एक खंभा इसमें ऐड हो जाता है। तो चार हजार प्लस वन, यही आपके क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। इसको मत छोड़िएगा, ठीक है, इसको मत छोड़िएगा, नहीं तो आंसर गलत हो जाएगा। तो विकल्प डी, जहां भी आपको लगे कि एक प्लस हो रहा है जिस ऑप्शन में, उस ऑप्शन को आप टिक करके अपना आंसर निकाल सकते हैं। साठ किलोमीटर प्रति घंटा के चाल से चार घंटा में कितना दूरी? साठ गुने चार, चौबीस सौ, दो सौ चालीस किलोमीटर। तो 240 किलोमीटर को मीटर में कैसे बदलेंगे? किलोमीटर में हजार से गुना करने पर, मतलब इतना मीटर का दूरी ट्रेन तय करता है, क्योंकि हर 60 मीटर पर एक खंभा है, इसलिए इतने मीटर पर 4000 खंभा इसको मिलेगा और एक स्टार्टिंग वाला। आगे सवाल नंबर ग्यारह में आइए। यहाँ पे बोला है कि निम्नलिखित में कौन सा युग्म अभाज्य, युग्म अभाज्य का मतलब होता है ट्विन प्राइम नंबर। क्या होता है? ट्विन प्राइम नंबर। इस बात का ध्यान रखिएगा, युग्म अभाज्य मतलब ट्विन प्राइम नंबर। और ट्विन प्राइम नंबर हम लोग बोलते किसको हैं? ऐसे दो अभाज्य संख्या को बोलते हैं जिसमें दो का गैप। ऐसे दो अभाज्य संख्या को बोलते हैं जिसमें कितना का गैप? दो का गैप। तो देखिए इसमें क्या बोला है, युग्म अभाज्य संख्या नहीं है, तो यह तो है ग्यारह तेरह दो का गैप है, दोनों अभाज्य संख्या है। यह दोनों अभाज्य संख्या है, इसमें भी यह भी हो जाएगा। यह वाला आपका नहीं है, जो नहीं है उसी को चुनिए। क्यों नहीं है? देखिए दो का गैप तो है लेकिन यह अभाज्य नहीं है, यह सात से कट जाता है, उन्नीस से कट जाता है, उन्नीस के पहाड़ा में यह वैल्यू आपको मिल जाएगा, उन्नीस सते एक सौ तैंतीस। तो यह जो है अभाज्य संख्या नहीं है। हमें क्या चुनना है? युग्म अभाज्य यानी जुड़वा अभाज्य संख्या, वैसे अभाज्य संख्याओं का जोड़ा जिसके बीच में दो का गैप हो। तो देखिए दो का गैप है, दो का गैप है, दो का गैप है, दो का गैप है, सब जगह दो का गैप है, दोनों अभाज्य है, दोनों अभाज्य है, यह दोनों अभाज्य नहीं है, तो यही आपका क्या है? ट्विन प्राइम नंबर नहीं है, जुड़वा अभाज्य संख्या नहीं है, ठीक है। यह क्या है? इसको हम लोग ट्विन प्राइम नंबर बोलते हैं, हिंदी में इसको जुड़वा अभाज्य संख्या या युग्म अभाज्य संख्या, क्या बोलेंगे? जुड़वा या युग्म अभाज्य संख्या, तीनों नाम से यह आपका जाना जाता है।
अगला देख लीजिए, अगला है सह अभाज्य संख्या। सह अभाज्य का मतलब होता है को प्राइम। सह अभाज्य का मतलब क्या होता है? को प्राइम नंबर होता है। इसमें प्राइम जरूर लगा हुआ है, लेकिन प्राइम नंबर से इसका कोई लेना देना नहीं है। जुड़वा अभाज्य संख्या उन दो अभाज्य संख्याओं को ही हम लोग बोलेंगे जिसके बीच में दो का गैप। उन दो अभाज्य संख्याओं को हम लोग जुड़वा अभाज्य संख्या बोलेंगे जिनके बीच में दो का गैप, ट्विन प्राइम नंबर बोलेंगे उसको, या युग्म अभाज्य संख्या बोलेंगे। लेकिन सह अभाज्य संख्या यानी को प्राइम नंबर हम लोग किसी भी दो संख्या को बोल सकते हैं, उसके लिए अभाज्य संख्या होना अनिवार्य नहीं है। नाम जरूर है इसमें अभाज्य, जिसकी वजह से कई बार कंफ्यूजन होता है कि अभाज्य संख्या होना चाहिए। अभाज्य इसमें जरूर है, जबकि इसका अभाज्य संख्या से कोई लेना देना नहीं है। कोई दो नंबर अभाज्य संख्या, कोई दो नंबर सह अभाज्य संख्या हो सकता है, को प्राइम नंबर हो सकता है। कंडीशन सिर्फ इतना है कि वह दोनों का दोनों केवल एक से कटना चाहिए, एक के अलावा उसका और कोई फैक्टर नहीं होना चाहिए। जैसे हम आपसे कहेंगे कि आठ और नौ क्या सहअभाज्य संख्या है? बिल्कुल है। यह दोनों का दोनों देखिए किससे कटेगा, यह दोनों का दोनों एक से कटेगा, एक के अलावा और किसी से कटता है क्या? नहीं कटता है। तो यह क्या हो जाएगा? यह आपका सहअभाज्य संख्या हो जाएगा। जबकि न तो आठ अभाज्य है और न नौ अभाज्य है, दोनों में से कोई अभाज्य नहीं है, फिर भी दोनों मिलाकर के क्या हो रहा है? सह अभाज्य संख्या हो रहा है। ठीक है, समझिएगा इन बातों को। आप बताइए कि अगर हम आपसे कहें कि पंद्रह और इसके साथ जो है सैंतीस है, क्या यह दोनों जो है सहअभाज्य संख्या होगा? यह दोनों का दोनों कितना से कट रहा है? सिर्फ एक से कट रहा है, तो सहअभाज्य संख्या हो जाएगा। अगर हम कहें आपसे कि सत्ताईस है और तैंतीस है, क्या यह सहअभाज्य संख्या होगा? नहीं होगा, क्योंकि यह आपका तीन से भी कट जाता है, तो तीन से कट रहा है, तीन से यह दोनों कट रहा है, इसका मतलब कि यह सहअभाज्य संख्या नहीं होगा। सहअभाज्य संख्या दोनों का दोनों केवल एक से कटना चाहिए। तो इसको देखिए, यह दोनों सम है, यह दो से कट जाएगा, तो यह तो सहअभाज्य होगा ही नहीं। यहाँ देखिए चार एक पाँच एक छः, तीन से कट जाएगा, तीन दो पाँच और एक छः, यह दोनों तीन से कट जाएगा। तीन से कटने का रूल तो पता है ना, जिस संख्या के अंकों का योग तीन से कटेगा वह तीन से कट जाता है। अंकों को जोड़िए छः, अंकों को जोड़िए छः, यह दोनों तीन से कट जाएगा। यहाँ चलिए, यहाँ भी लास्ट में पाँच है, यहाँ भी लास्ट में पाँच है, देख के पता चल गया कि यह नंबर पाँच से कटने वाला है। जिसके भी अंतिम में पाँच होता है वह पाँच से कट जाता है, जिसके लास्ट में जीरो होता है वह भी पाँच से कटता है, यह दोनों नंबर पाँच से कट जाएगा। मतलब इन दोनों का जो फैक्टर है वह एक के अलावा कुछ और भी है, तो यह सहअभाज्य नहीं होगा। तीन ऑप्शन को हटा चुके हैं, जो बच गया वह ऑप्शन आपका आंसर हो जाएगा। आगे जो अगला क्वेश्चन है बहुत खूबसूरत है, इसको और ध्यान से देखिएगा। बोला है छः और वाई सहअभाज्य संख्याओं का एक युग्म है। छः के साथ कौन है? छः के साथ वाई है, और यह क्या है? यह जो है वह आपका सहअभाज्य संख्याओं का युग्म है, यानी y का मान वही हो सकता है, वैसा ही रखना है, इसको रखने पर इन दोनों को काटने वाला केवल एक होना चाहिए। Y का हमें वही मान लेना है। अब कंडीशन क्या है? Y एक प्राकृतिक संख्या, प्राकृतिक संख्या मतलब एक से लेकर के कहाँ तक? अनंत तक, जीरो को शामिल नहीं करना है। और जो 20 से अधिक ना हो, 20 से अधिक ना हो यानी कि यहाँ पे नंबर हमें क्या लेना है? एक से लेकर के 20 तक ही लेना है, लेकिन ऐसा नंबर लेना है जिससे इन दोनों का जो है, जिससे इन दोनों का इन दोनों को काटने वाला नंबर केवल एक मिले। तो y का मान क्या क्या ले सकते हैं, एक रख सकते हैं। अगर हम y का मान एक लेते हैं तो छः और एक को काटने वाला नंबर एक हो जाएगा, यह दोनों एक से कट जाएगा। उसके बाद अगर दो लेंगे तो दो नहीं रख सकते हैं, y के जगह दो लेंगे तो यह दोनों दो से कट जाएगा तो सहभाज्य नहीं रहेगा। तीन लेंगे तो दोनों तीन से कट जाएगा, चार लेंगे तो दोनों दो से कट जाएगा। एक के बाद क्या रख सकते हैं, पाँच। छः नहीं रखेंगे, छः और छः तो छः से कट जाएगा। फिर हम रख सकते हैं सात। इसके अलावा आठ, आठ रखेंगे तो छः और आठ दो से कट जाएगा। नौ रखेंगे तो छः और नौ तीन से कट जाएगा। दस रखेंगे तो दो से कट जाएगा। ग्यारह रख सकते हैं, बारह नहीं रखेंगे क्योंकि y के जगह बारह रखेंगे तो छः और बारह दो से भी कटेगा, चार से, बहुत सारे नंबर से कट जाएगा। तेरह, छः और तेरह ले सकते हैं। चौदह नहीं लेंगे दो से कट जाएगा, छः और चौदह दोनों। पंद्रह भी नहीं रखेंगे तीन से कट जाएगा, सोलह भी नहीं रखेंगे दो से कट जाएगा, सत्रह रख सकते हैं, अट्ठारह भी नहीं रखेंगे क्योंकि छः से कट जाएगा, क्या रख सकते हैं अब उन्नीस रख सकते हैं, और बीस भी नहीं रखेंगे क्योंकि दो से कट जाएगा। तो बीस तक में देखिए छः के साथ ऐसा कौन कौन सा नंबर मिलेगा कि यह सहभाज बन जाए, तो छः और एक सहभाज क्योंकि छः और एक को छः काटेगा, छः और पाँच सहभाज, छः और पाँच को भी एक काटेगा, छः और सात सहभाज, छः और सात को एक काटेगा, छः और ग्यारह सहभाज, छः और ग्यारह को एक काटेगा। यानी कि बोला है y के कितने मान संभावित है, एक दो तीन चार पाँच छः सात। आंसर आपका क्या होगा, विकल्प भी देख लीजिए, एक दो तीन चार पाँच छः सात। y का कुल कितना मान संभावित है यहाँ पे, सात। आंसर बनेगा आपका सात। आगे देखिए बोला है दिए गए विकल्प में से दो बट्टा चार और जीरो पॉइंट छः के बीच का नंबर बताइए। भाई दो बट्टा पाँच का मान कितना होगा, दो बट्टा चार है, दो बट्टा चार का मतलब हो जाएगा यहाँ पे जीरो पॉइंट फाइव, भाग नहीं लगेगा, पॉइंट देंगे जीरो, बीस, चार में बीस से भाग करेंगे पाँच, तो एक नंबर हमारा हो गया जीरो पॉइंट पाँच फाइव और एक है जीरो पॉइंट सिक्स। पूछा है इसके बीच आने वाला संख्या बताइए, इसके बीच कौन नंबर होगा भाई, इन दोनों के बीच का नंबर कौन होगा जिसका मान इससे ज्यादा हो और इससे कम हो, वही तो इसके बीच होगा। तो क्या विकल्प ए का मान इससे ज्यादा और इससे कम होगा? नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि ग्यारह बट्टा चार का मान टू पॉइंट समथिंग समथिंग आएगा, चार दूना आठ, दो दशमलव कुछ, निकालने नहीं जाना है, सिर्फ देख लेना है। दो तो दो जो है इस दोनों के बीच में नहीं आता है, दोनों से बड़ा हो जाएगा। तीन बट्टा चार का मान क्या होगा, जीरो पॉइंट, देखिए जीरो पॉइंट सात चौके अट्ठाईस, सात समथिंग आ रहा है, दोनों से बड़ा हो रहा है। इक्कीस बट्टा चालीस का मान निकालिए, जीरो पॉइंट पॉइंट देंगे दो सौ दस, चालीस पंचे दो सौ दस बचेगा, चालीस दूना अस्सी, जीरो पॉइंट फाइव टू। क्या यह मान जो है इस दोनों के बीच है? बिल्कुल है, विकल्प सी हमारा आंसर हो जाएगा। इन दोनों के बीच मतलब इससे बड़ा इससे छोटा, देखिए जीरो पॉइंट फाइव टू पहले वाला से बड़ा और दूसरा से क्या है, छोटा। आगे अगला देख लीजिए, निम्नलिखित में से कौन सा परिमेय संख्या है? परिमेय संख्या किसको बोलते हैं? जिसको भी आप p by Q के रूप में, p by Q के रूप में कहने का मतलब भिन्न के रूप में लिख सकते हैं, वह आपका परिमेय होता है। जिसको भी आप क्या कर सकते हैं, p by Q के रूप में लिख सकते हैं, वह क्या होता है, परिमेय। परिमेय का मतलब होता है रेशनल नंबर, या क्या होगा आपका, या आपका रेशनल नंबर होगा। एक कंडीशन भी है, कंडीशन क्या है कि q का मान जो है वह जीरो के बराबर नहीं होना चाहिए। क्यों नहीं होना चाहिए?
क्यू का मान अगर ज़ीरो ज़ीरो हो गया तब तो अनडिफाइन हो जाएगा। जैसे किसी भी नंबर में अगर ज़ीरो से भाग करते हैं ना तो यह अनडिफाइन हो जाता है, ठीक है। तो बट्टा में ज़ीरो नहीं आना चाहिए, इस बात का ध्यान रखिएगा, ओके। तो जिस किसी नंबर को आप इस फॉर्म में लिख दिए वह परिमेय हो जाएगा। अब आप सोचिए जरा सा, इस कॉन्सेप्ट को भी यहाँ पे समझ लीजिए। क्या सात परिमेय होगा? सर बिल्कुल हो जाएगा, सात के बट्टा में कुछ नहीं है तो सात बट्टा एक यह आपका परिमेय हो जाएगा। क्लियर? क्या आपका ज़ीरो परिमेय होगा? बिल्कुल हो जाएगा, ज़ीरो के बट्टा में कुछ नहीं है तो ज़ीरो बट्टा एक लिख दीजिए। ज़ीरो बट्टा एक, ज़ीरो बट्टा दो, ज़ीरो बट्टा तीन, ज़ीरो बट्टा चार, कुछ भी करिएगा ज़ीरो आएगा, यह भी क्या हो जाएगा? परिमेय हो जाएगा। एक बट्टा ज़ीरो यह आपका अनडिफाइन हो जाता है, यानी ऊपर में कोई नंबर नीचे में ज़ीरो तो अनडिफाइन होगा, लेकिन ऊपर में ज़ीरो नीचे में कोई नंबर रहे तो वह आपका क्या होगा? ज़ीरो होगा। तो यह भी आपका परिमेय हो गया। क्या बाईस बट्टा सात परिमेय है? बिल्कुल परिमेय है, यह पी बाई क्यू के रूप में है, परिमेय है। जिसको भी पी बाई क्यू के रूप में रख दिए वह परिमेय हो जाएगा। रूट उनचास क्या परिमेय है? बिल्कुल है। रूट उनचास का वैल्यू क्या होगा? सात। सात के लिए सात बट्टा एक लिख सकते हैं, यह आपका परिमेय हो जाएगा। ज़ीरो पॉइंट, यहाँ देखिए ज़ीरो पॉइंट यहाँ पे लिखते हैं सात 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 डॉट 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 डॉट, क्या यह परिमेय होगा? सर बिल्कुल यह परिमेय हो जाएगा, क्योंकि यह आपका बार है, इसको लिखेंगे ज़ीरो पॉइंट सेवन के ऊपर बार, और बार हटाने का तरीका होता है बट्टा में नौ लिखिए, सात बट्टा नौ, इसको भी पी बाई क्यू के रूप में लिख दिए, यह भी आपका क्या होगा? परिमेय होगा। लेकिन ऐसा नंबर आपको मिल जाए zero point three four five है ना, सिक्स नाइन टू, इस प्रकार से नंबर आपका आता जाए। अब आप बताइए क्या यह आपका परिमेय होगा? क्या आप इसको लिख सकते हैं पी बाई क्यू के रूप में? अगर ऐसे नंबर है zero point three four nine six seven, क्या यह परिमेय होगा? बिल्कुल होगा। कैसे होगा? अगर हम इसको लिखे पॉइंट हटा देंगे तो बट्टा में एक पर कितना जीरो लिख सकते हैं? चार जीरो लिख सकते हैं। तो पी बाई क्यू के रूप में लिख दिए, यह परिमेय हो गया। लेकिन यहाँ जो नंबर लिखा गया है उसको देखिए, इसको आप पी बाई क्यू के रूप में नहीं लिख सकते हैं। क्यों नहीं लिख सकते हैं? इसलिए नहीं लिख सकते हैं क्योंकि देखिए दशमलव के बाद कितना अंक है पता है? आप बोलोगे सर छह अंक तो है, छह अंक नहीं है, डॉट डॉट लगा हुआ है, इनफाइनाइट अंक है। और इसको आप बार भी नहीं बना सकते हैं, जब एक ही नंबर रिपीट करता है तो उसको बार के फॉर्म में लिख करके फिर उसको भिन्न बना सकते हैं। लेकिन यह जो है अलग अलग नंबर आपका आ रहा है, मतलब इसको आप पी बाई क्यू के रूप में नहीं लिख सकते हैं, तो यह आपका परिमेय संख्या नहीं है। हम आपसे कहें कि रूट तैतालीस क्या परिमेय है? सर रूट तैतालीस परिमेय संख्या नहीं है। पाई, क्या पाई परिमेय संख्या है? नहीं, पाई भी अपरिमेय संख्या है। बाईस बट्टा सात परिमेय होगा, बाईस बट्टा सात पाई का अनुमानित मान है, एग्जैक्ट नहीं। पाई का जो एग्जैक्ट मान है वो देखिएगा कहीं लिखा हुआ three point one eight dot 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 ऐसे, इसको देख के बताइए क्या इसको पी वाई क्यू के रूप में लिख सकते हैं? नहीं लिख सकते हैं, तो यह तो आपका परिमेय होगा। तो जिसको भी पी वाई क्यू के रूप में आप नहीं लिख सकते हैं वो आपका परिमेय नहीं होगा, ठीक है। तो पाई अपरिमेय, रूट के भीतर वैसा मान जिसका वर्गमूल नहीं निकलता हो, अगर वह आ जाए तो अपरिमेय होगा, ठीक है।
पॉइंट के बाद अगर अलग अलग नंबर रिपीट करता मिले, यह भी आपका क्या होगा, अपरिमेय होगा। रेस्ट जो भी, जिसको भी आपको लगे कि इसको हम पीवाईक्यू के रूप में लिख सकते हैं, वह क्या होगा, वह आपका परिमेय होगा। तो यहाँ कौन सा परिमेय संख्या बताना है, इसको आप पीवाईक्यू के रूप में नहीं लिख सकते हैं, यह तो नहीं होगा क्योंकि दो का क्यूबिक रूट तो निकलेगा नहीं, चार का क्यूबिक रूट यानी घनमूल नहीं निकलेगा, यहाँ तीन है मतलब इसका घनमूल निकालना पड़ेगा, यह रूट के भीतर आ जाएगा तो यह अपरिमेय होगा। आठ का देखिए, आठ का क्यूबिक रूट कितना, दो, और दो माइनस दो क्या होगा, जीरो, इसका वैल्यू क्या निकलेगा, जीरो, जीरो तो परिमेय है ना। बारह है, इसका भी बारह का भी आपका घनमूल नहीं निकलेगा, करने में तीन मतलब क्यूबिक रूट निकालना होगा, नहीं निकलेगा, मतलब यह भी आपका परिमेय संख्या नहीं है। तो परिमेय संख्या कौन है आपका, केवल और केवल ऑप्शन बी। यह था आज का आखिरी क्वेश्चन, इस वीडियो में इतना ही। और हाँ, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए, इसके अलावा लाइक और शेयर करते रहिए। मिलते हैं अगले वीडियो में फिर से कुछ नए कॉन्सेप्ट। Thank you, जय हिंद।